Hello everyone, I am Jagveer, chemistry faculty at Competishun. तो बेटा आज बहुत ही सिंपल वे में और एक छोटे से नोटिफिकेशन के बारे में हम बात करेंगे। क्या है सर वो? वो है sir T E S forty seven। मतलब क्या है सर? सिंपल सा, सिंपल सा मतलब है कि आर्मी में जाने के लिए आपका गोल्डन चांस है आपके पास में एक, जहाँ से आप विदाउट एनडीए आप एंट्री ले सकते हैं। आपको कोई एग्ज़ाम नहीं देना है। एग्ज़ाम कौन सा? हाँ, वो एनडीए वाला एग्ज़ाम नहीं देना है, दूसरा एग्ज़ाम कंसीडर करते हैं। ये कौन सा एग्ज़ाम कंसीडर करते हैं? वो है आपका जेईई मेन एग्ज़ाम। हाँ जी, जेईई मेन की परसेंटाइल के बेस पर आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा, जो जो लोग अप्लाई करेंगे उनको, और फिर शॉर्टलिस्ट करने के बाद में उनको एसएसबी के लिए बुलाया जाएगा। एसएसबी के जो भी सेंटर हैं, भोपाल आपको बुलाया जा सकता है, वो डिपेंड करता है आप किस रीजन से बिलोंग करते हैं, ठीक है। इलाहाबाद आपको बुलाया जा सकता है, बेंगलोर आपको बुलाया जा सकता है, ठीक है। तो एसएसबी सेंटर पर बुलाया जाएगा और वहाँ पर एसएसबी होगा। अगर आप सारी चीज़ें एसएसबी क्वालिफाई कर लेते हैं उसके बाद में मेडिकल होगा, और मेडिकल के स्टैंडर्ड इतने कोई हाई नहीं है, वो नोटिफिकेशन में, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आपको मिल जाएंगे क्या है। तो आप ये सब कर लेते हैं, उसके बाद में आर्मी आपको टेक्निकल एंट्री स्कीम के थ्रू एंट्री दे देगी और फिर आपको वो बीटेक कराएंगे और उसके बाद में उनकी सब कुछ उनके हवाले, और फिर जैसे ही आपकी बीटेक कंप्लीट होगी आर्मी वाले ही कराएंगे, सारी चीज़ें वही होंगी, है ना। और फिर उसके बाद में आप सीधे आर्मी में ऑफिसर रैंक पर आप सीधे डिप्लॉय किए जाएंगे। पॉइंट क्लियर हो गया। तो अभी की ही स्टेज है सारी की सारी, बाद में कुछ नहीं, बाद में तो सब वही, अ, डिपार्टमेंट के अंदर ही चीज़ें चलती रहेंगी। अब बात कर लेते हैं क्या नोटिफिकेशन है, क्या आया है। देखो उसके बारे में बात कर लेते हैं अपन वन बाई वन। सबसे पहली चीज़ कहाँ मिलेगी आपको? सरकारी रिजल्ट पे जब आप जाओगे तो वहाँ पे आपको चीज़ मिल जाएगी। ये रहा Indian army T E S forty seven online form, इसकी अपन बात कर लेते हैं सर, है ना। क्या है sir? Indian army ten plus two technical entry scheme online form twenty twenty two, ठीक है। इससे पहले ये सीरीज है, है ना, ये टी एस फोर्टी सेवन, इसका मतलब फोर्टी सेवन सीट नहीं है, ये सीरीज है। जैसे इससे पहले जो हुआ था जिसके मई जून में एप्लीकेशन आए थे, है ना, और वो था टी एस फोर्टी सिक्स, ठीक है। उन लोगों का सेशन स्टार्ट हो चुका है, सेमेस्टर वगैरह स्टार्ट हो चुके हैं उनके अभी। अब मैं अगर बात कर रहा हूँ आपसे, इसके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। कब नोटिफिकेशन आया ये, कब ये पोस्ट आई है, ये ट्वेंटी फर्स्ट जनवरी को आई थी, है ना। उसके बारे में बात कर लेते हैं सारी चीज़ें। आप देखिए, आप ध्यान से सुनिए। पहली चीज़ तो, पहली चीज़ सबसे पहले बात कर लेते हैं सर एज लिमिट के बारे में कि एज लिमिट क्या रहेगी। एज लिमिट रहेगी भैया, मिनिमम एज आपकी होनी चाहिए सिक्सटीन ईयर्स से और सिक्सटीन ईयर्स सिक्स मंथ्स, ठीक है। आप सिक्सटीन एंड हाफ के होने चाहिए। और मैक्सिमम एज की मैं बात कर रहा हूँ, आप नाइनटीन ईयर सिक्स मंथ तक के होने चाहिए, ठीक है। और बाकी है ना, उसके बाद में मैं अगर बात करता हूँ आपसे, एप्लीकेशन फ़ीस कोई नहीं है। तो जो जो बच्चे सोचते हैं कि यार हमारी एक ऐसी ड्रीम लाइफ के बारे में सोचते हैं, आर्मी की लाइफ के बारे में सोचते हैं, उनको ज़रूर अप्लाई करना चाहिए, ठीक है। कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है, चाहे वो जनरल का है, ओबीसी का, एससी एसटी कैंडिडेट है, कोई भी है, ठीक है। इसके ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट कब से होंगे सर? ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जनवरी से स्टार्ट होंगे और एक महीने का टाइम है आपके पास में। रजिस्ट्रेशन लास्ट डेट है सर ट्वेंटी थर्ड ऑफ फेब्रवरी, ठीक है, है ना। फिर ये सब चीज़ हो जाएंगी। उसके बाद में अप्लाई करने के बाद में जब चीज़ें, जब वो क्या करेंगे, परसेंटाइल बेस पे शॉर्ट लिस्ट करेंगे, तब आपकी, आपको बता देंगे यार मेरिट लिस्ट के बारे में, है ना। अब आ रही है सर एलिजिबिलिटी, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्या कह रहे हैं, candidates pass ten plus two intermediate exam with seventy percent marks with PCM stream, ठीक है, कि भैया आपने ट्वेल्थ करी होनी चाहिए, ट्वेल्थ पीसीएम में करी होनी चाहिए और ट्वेल्थ में आपकी परसेंटेज सेवेंटी परसेंट होनी चाहिए। उसके बाद में क्या कह रहे हैं, JEE Mains 2021 has been made mandatory from Indian Army TES 47 course। उसी की परसेंटाइल के बेस पे ही आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाना है, सब कुछ है, है ना, उसकी पूछी जाएगी आपसे। तो भैया कि jee main 2021 वाले जो बच्चे हैं, जेईई मेन में जो अपीयर हुए थे, उनकी परसेंटाइल वो आप अपनी फिल करें, वही क्राइटेरिया है इनका, है ना। और only unmarried candidates are eligible for this vacancy. Point clear हो गया, ठीक है। तो इसमें मेरे अकॉर्डिंग तो मेल फीमेल दोनों एलिजिबल हैं, ठीक है, एज पर्टिकुलर कोई स्पेसिफाई नहीं कर रखा, तो दोनों ही एलिजिबल हैं। सबसे पहले कैसे अप्लाई करना है, क्या करना है, उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। और उससे उसके अलावा मैं बात करूँ नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में बच्चों को बहुत इंटरेस्ट है, ठीक है। कितनी सर? 90। अभी पिछले टाइम I थी जब टी एस फोर्टी सिक्स, उसमें भी 90 थी, अभी कुछ टाइम पहले ही गई है, समझ रहे हो। तो वहाँ तो ये बहुत बेनिफिट है यार, यहाँ पे 90 पोस्ट हैं आपके पास में लगभग, है ना, हो सकता है दो पाँच ऊपर नीचे, 90 मान के चलो, 90 भी काफ़ी है, ठीक है, है ना। चलिए, join Indian army T S recruitment, ये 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 है ना, कब से कब अप्लाई करने का डेट वगैरह आप देख लीजिए। फिर उसके बाद में आ रही है सर नोटिफिकेशन, पढ़ें डिटेल के लिए बहुत तसल्ली से। नोटिफिकेशन आपको कहाँ मिलेगा सर? ये रहा नोटिफिकेशन, आप यहाँ से नोटिफिकेशन देख सकते हैं। और जिसकी लिंक एक्टिवेट अभी नहीं हुई है सर, लिंक एक्टिवेट होगी आपकी ट्वेंटी फोर्थ को। क्लियर है पॉइंट? अच्छा, फिर उसके बाद में क्या कह रहे हैं सामने वाला यार, फिर आपको रजिस्टर करना पड़ेगा, तो आपकी डिटेल मांगी जाएंगी, ये सब चीज़ें मांगी जाएंगी, आप फिल करोगे, फ़ोटो अपलोड करोगे, सिग्नेचर अपलोड करोगे, आईडी प्रूफ, दूसरे डॉक्यूमेंट जो भी आपसे मांगे जाएंगे, आपकी जेईई मेन की परसेंटाइल वगैरह, है ना, अप्लाई करना पड़ेगा आपको उस टाइम पे, ये सब चीज़ें चाहिए होंगी आपको, ठीक है। और फिर जैसे जैसे बोलता जाए वैसे वैसे सबमिट करते जाओ। कहाँ पे? यहीं पे ही सीधा सीधा से यहाँ से नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ से अप्लाई भी करना है, ऑनलाइन अप्लाई यहाँ से कर सकते हैं, लेकिन जो लिंक अभी एक्टिवेट नहीं हुई है, लिंक ट्वेंटी फोर्थ से एक्टिवेट हो जाएगी आपकी, ठीक है। अभी लिंक एक्टिवेट नहीं हुई है, सीधा ये वेबसाइट पे ले जा रहा है, है ना।
और ये देखो ऑफिशियल वेबसाइट पर अगर आपको जाना है तो आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हैं, ये ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ जैसे ही चीज़ें स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है, तो आप अप्लाई करने पर जा सकते हैं, है ना। जैसे ही स्टार्ट हो जाएगा तो यहाँ पे आपके नोटिफिकेशन दिखाने लगेगा, एप्लीकेशन वगैरह दिखाने लगेगा। क्लियर है पॉइंट? यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट है इनकी। तो ये सब चीज़ें हैं, नोटिफिकेशन आ चुका है, तो जो भी इंटरेस्टेड बच्चे हैं वो ज़रूर से ज़रूर अप्लाई करें। और कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। Thank you.